तो गाइस आज है हमारे पास Oppo A78 5G smartphone. जैसे कि आप देख सकते हैं, आज मैं आपको इसके अमेजिंग फीचर्स बताने वाली हूँ कैमरे के। जैसे अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये लाइट को मैंने कैसे अप्लाई करी हूँ, आगे आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। और मैंने इसके बहुत सारे अमेजिंग फीचर्स की वीडियो बना दी है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी, तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। अभी बात करते हैं कैमरे के फीचर्स की। तो बात करें फर्स्ट फीचर्स की, तो आपको कैमरा ऑन करना है और ऊपर आपको थ्री डॉट देखने के लिए मिलेंगे, वहां पर आपको क्लिक करना है। देन आपको सेटिंग पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक वाटर मार्क का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप इसे ऑन कर लेते हैं तो आपकी फोटो में वाटर मार्क देखने के लिए मिलेगा Oppo A78 5G वाला। और आप इसे कस्टमाइज भी कर सकते हैं, मतलब अपना नाम भी लिख सकते हैं। जैसे कि मैं अभी यहाँ कुछ भी लिख देती हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नाम आ गया है। और यहीं पर नीचे आपको लोकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप यहाँ से लोकेशन भी सेट कर सकते हैं, इसे ऑन कर देना है। और यहीं पर आपको डेट एंड टाइम का ऑप्शन मिलेगा, तो आप यदि इसको ऑन कर देते हैं तो आपकी फोटो में डेट और टाइम दोनों ही दिखाने लगेगा। और यहीं पर आपको फॉन्ट साइज का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप अपने हिसाब से फॉन्ट के साइज को चेंज कर सकते हैं। और पोजीशन का ऑप्शन मिल जाता है, तो जैसे कि अभी ये सेंटर पर हो गया और अब ये बॉटम राइट पर हो गया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब आपको बैक आना है, यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है ग्रिड लाइन। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप ग्रिड में जैसे ही क्लिक करेंगे और आप कैमरे में आएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्रिड लाइन देखने के लिए मिल जाएंगी। और अगर आपको इसे बंद करना है तो आपको थ्री डॉट पर आना है, सेटिंग में आना है और ग्रिड लाइन के ऑप्शन पर क्लिक करके नॉन में क्लिक कर देना है, तो ये बंद भी हो जाएंगे। और नीचे आपको एक और ऑप्शन देखने के लिए मिलता है शटर साउंड। अगर आप इसे बंद कर देते हैं तो जैसे हम कोई सेल्फी लेते हैं ना और उसमें साउंड आता है तो वो साउंड नहीं आएगा। यहीं पर आपको एक और ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है फ्लिप सेल्फी। अगर ये ऑन रहता है तो हमारी सेल्फी जैसे कि ऐसी है तो वो ऐसी ऐसी होने लगती है। यदि आप इसे बंद करना चाहते हैं तो बंद भी कर सकते हैं। और यहीं पर आपको एक और ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा शूटिंग मेथड। आप यहाँ पर क्लिक करते हैं जैसे कि टॉप टू कैप्चर में, अगर हम इसे ऑन कर लेते हैं तो क्या होता है कि हम बैक आते हैं और भी बैक आना है कैमरे में, और जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो वो फोटो जो है वो कैप्चर हो जाती है। और इसे बंद करने के लिए आपको सेटिंग में जाना है, शूटिंग मेथड पर जाना है और आप यहाँ से इसे बंद भी कर सकते हैं। और यहीं पर आपको एक और ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा वॉल्यूम बटन एक्शन। आप यहाँ पर शटर पर क्लिक कर देते हैं तो जो हमारी ये वॉल्यूम बटन है ना, इसे हम क्लिक करेंगे तो पिक्चर कैप्चर हो जाएंगी। जैसे हम बैक आते हैं कैमरे में, अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं वॉल्यूम बटन को क्लिक करा और पिक्चर भी क्लिक हो जाती हैं। इसके बाद नेक्स्ट फीचर्स की बात करें तो आपको यहीं पर सेटिंग में आना है और यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन में देखने के लिए मिल जाता है क्विक लॉन्च। ये काफ़ी कमाल का ऑप्शन है, आप इसे आपका बंद रहता है तो आप इसे ऑन भी कर सकते हैं। ऑन कर लेंगे तो जैसे ही हमारा फ़ोन बंद होता है और आप दो बार अपनी वॉल्यूम बटन को प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक ही कैमरा ऑन हो जाता है। और यहीं पर आपको और भी ढेर सारे फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। टेक्स्ट स्कैनर, जैसे कि हमें कोई भी डॉक्यूमेंट वगैरह स्कैन करना है तो आप यहाँ से स्कैन कर सकते हैं और उसके जो टेस्ट वगैरह हैं वो सभी एकदम अच्छे तरह से दिखाई देंगे। और यहीं पर आपको एक और ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, स्लो मोशन वगैरह ढेर सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि स्टिकर। आपको यहाँ पर स्टिकर भी मिल जाते हैं, अगर आपका नेट चालू होगा तो ये डाउनलोड भी हो जाते हैं। और आप यहीं मोर पर आएंगे तो आपको एक और ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है एक्स्ट्रा एच डी, मतलब कि आप यहाँ पर 108 मेगापिक्सल तक की फ़ोटो निकाल सकते हैं। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं कि इसमें 50 मेगापिक्सल का कैमरा है, मगर एक्स्ट्रा एच डी से हम और अच्छी एच डी में फ़ोटो को कैप्चर कर सकते हैं। जैसे कि हमने ये एक फ़ोटो कैप्चर करी तो आप इसे 108 तक जूम कर सकते हैं। जैसे हमने ये जूम किया, जूम किया, मतलब फ़ोटो की क्वालिटी बहुत अच्छी आ जाती है एक्स्ट्रा एच डी से। यहीं पर आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि वीडियो, तो वीडियो को भी आप रेजुलेशन सेट कर सकते हैं, जैसे कि 720 हो गया और 1080p। अब बात कर लेते हैं कि ये मैंने कैमरे में लाइट कैसे अप्लाई करी है। तो इसके लिए आपको सिंपली गूगल क्रोम पर जाना है, वहाँ से आपको रिंग रिंग ऐप को डाउनलोड कर लेना है। ये पहले बंद रहेगा तो आपको इसे ऑन कर लेना है, तो आपकी जो कैमरे में लाइट है वो ऑन हो जाएगी। और आप इस लाइट का साइज को भी छोटा बड़ा कर सकते हैं। इस फोन के और भी ढेर सारे फीचर्स हैं जिनकी वीडियो मैंने पहले ही बना चुकी हूं, तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी, तो आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। और हाँ, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मिले।